हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चनल हरीस क्लासेज में आज की वीडियो में हम यूपी वोर्ड क्लास 12 के प्रोज की फर्ष्ट जो लेसंग दिया गया है आगर विदा बास्केट इस लेसंग के रिफ्रेंस कॉंटेक्स्ट और एक्स्प कराऊंगा तो जैसा कि आप देख सकते हैं लेसंग का नाम है अगर विदा बास्केट और जिसका जो एक पैसेज दिया गया है एट वन इस्टेशन से लेकर देजार तक फ्रेंट्स इसका पहले हम हिंदी अर्थ जान लेते हैं जिससे कि हमें कॉंटेक्स्ट लिखने में और एस्टेशन लिखने में कुई दिक्कत नहों तो आपका जो पैसे जब यहां से स्टाक होता है एट मने पर होता है सटेशन माने होता है एक इस्टेशन माने होता है STATION at one station एक station पर my मतलब मेरा routine सिल्सला याना continuity up मतलब क्या talking मतलब बातचित करने का with के साथ pupil माने लोगों was हो गया interrupted बाध्यत याना disturbed तो पूरा है at one station my routine of talking with pupil was interrupted एड एड एक स्टेशन पर मेरा लोगों से बात करने का सिलसला बाधेत हो गया कैसे बहुत सागा इस देशागी आप दे सकते हैं कि helping बार्व के बाद third form दिया गया है आगे है as soon as जैसे ही या यह ही यहाँ प्रेस आई रहेगा आई यानि कि मैं अलाइट नीचे उतरा as soon as आई अलाइट जैसे ही मैं नीचे उतरा आग ग्रोप आग ग्रोप माने एक समूं आग ग्रोप माने एक समूं of young children चोटे बच्चों का gatherd एकटा हो गया gatherd माने एकटा हो गया around माने चारों तरफ यक के आसपास मी माने मेरे तो as soon as जैसे ही या जियों ही आई अलाइट एड में नीचे उतरा आग ग्रोप आफ यंग चिल्टरन gatherd around में एक छोटे बच्चों का समूं मेरी चारों तरफ एकटा हो गया they were selling they were selling बेच रहे थी basket माने टोक्री या hand woven हास से बन्यूं ही रीड नरकट या सरकंडा basket माने टोक्री बेच माने के साथ simple मतलव साधारां designs माने नमूना या आकार and patterns इसका मतलब भी नमूना या आकार तो एक ही कार्थ कहीं है तो they were selling baskets and hand woven read baskets with simple designs and patterns यानि वे हास से बन्यूं ही साधाराण नमूने या आकार की टोक्रियां बेच रहे थे they माने way held पकड़े थे या उंचा उठाए थे the baskets माने उन टोक्रियों को high माने उंचा they held the baskets high way उन टोक्रियों को उठाए थे या उंचा पकड़े थे shouting words और सब्दों को चला रहे थे अथारत अपनी बस्तों के नामों को चला रहे थे I did not know मैं समझ नहीं पाया I did not know मैं समझ नहीं पाया या मैं जान पर नहीं पाया बट लेकिन conveying बता रहे थे unmistakable ispast रूप से they are desire अपने इच्छाओं को यानि मैं समझ नहीं पाया कि वे क्या कह रहे थे लेकिन उनकी इच्छाओं इस पस्ट रूप से बता रही थे तो फैले फ्रेंज्स हम इसका reference देख लेते हैं reference अगर फ्रेंज्स आपको वीडियो किसी भी topic पर चाहिए तो comment अबस कर रहे हैं तो reference जैसे आप हिंदी में लोग कहते हैं संधार हो तो आप वो इस प्रका से लिख सकते हैं कि these lines these lines यानि ये पंक्तिया have been taken have been taken ली गई है these lines have been taken ये पंक्तिया ली गई है from the from the lesson from the lesson यानि उस पार्ट से उस पार्ट का नाम आप कॉमा के अंदर लिख सकते हैं a girl with a basket these lines have been taken from the lesson अगल बदा बास्केट यानि ये पंक्तिया अगल बदा बास्केट नामक पार्ट से ली गई है आप आगे लेखेंगे कि written by written y William C Douglas William C. Douglas William C. Douglas जैसे कि आपको गोड़ एक्जाम में देखने हैं कुमले तो आसानी से लिख सकें तो अब लिखते हैं इसका context जैसे आप हिंदी में कहते हैं प्रसंग तो जैसा कि आपको इससे पढ़कर पता चला है कि लेखक ने एक station के बारे में बास्चीत की है या एक station का वरणन किया है जहां वह सरडारती बच्चों के एक समुग के द्वारा घेर लिया जाता है या उसके चारो तरफ एकटे हो जाते हैं तो आपका जो context वो friends वह ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए तो आप लिख सकते हैं कि in these lines in these lines the writer in these lines the writer आपर यानि कि इन पंक्तियों में लेखक डेस्क्राप्स डेस्क्राप्स यानि वरणन करता है द शेंड द शेंड शेंड ओफ रेल्वे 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 इस्टेशान in these lines the writer describes the scene of a railway station यानि इन पंक्तियों में लेखक एक रेल्वे इस्टेशन के द्रस्य का वरणन करता है वहयर जहां वहयर मतलब जहां a group ग्रॉप आफ और और ग्रॉप और रिफूजी और इस चिल्ड्रन रिफूजे चिल्डरन गैदर्ड गैदर्ड आराउंड हैं या गैदर्ड हैं तो अराउंड लिख देते हैं अराउंड है तो इस प्रकास से आप इसका कॉंटेक्स लिख सकते हैं कि इन दीज लाइन्स दा राइटर डेस्क्राइब्स दा सीन ओफ रेल्वे इस्टेशन और इन पंक्तियों में लेखक एक रेल्वे इस्टेशन का द्रस्य का वर्डन करता है जहां एक सर्डार्थी बच्चों का समों उसके चारों तरफ हो एकटा हो जाता है तो फ्रेंट्स अब देखते हम इसका एक्सप्ला नेशान जैसे आप लोग कहते हिंदी में ब्याख्या तो फ्रेंट्स ब्याख्या मैं आपको इसी में से कराना सिखाऊंगा तो आपको इसे पढ़कर पता चल चुका है कि लेखक क्या कहना चाता है तो आप स्टार्ट्निंग इस प्रकास से कर सकते हैं कि इन दीज लाइन्स यान इन पंक्तियों में दराइटर दराइटर यानि कि लेखक सेज कहता है in these lines the writer says यानि इन पंक्तियों में लिखा कहता है that के क्या कहता है तो देखाए आपने की at one station my routine of talking with the pupil was interrupted as soon as I alighted यानि जैसे ही मैं नीचे उतरता हूँ तो मेरे बात करने का सिलसला लोगों से बारत हो जाता है तो आप आगे लिख सकते हैं कि in these lines the writer says that यानि इन पंक्तियों में लिखा कहता है कि as soon as as soon as as soon as यानि जैसे ही I allotted मैं नीच्चे उतरता हूँ किस से उतरता है प्रेंच से तो आप लिखेंगे as soon as he यहां allotted लिखा है तो आप लिख सकते हैं gets down he gets down he gets down at a railway station या फिर station ही लिख देते हैं at a station from the train from the train तो फ्रेंच इसका हिंदी आर्थ हमने कर दिया है कि as soon as I allotted यानि लेखा को तरता है तो हमने उसके लिए he use कर दिया तो in these lines the writer says that as soon as he gets down at a rail at a station from the train यानि इन पंक्तियों में लेका कहता है कि जैसे ही वह है train से एक station पर नीचे उतरता है तो उसने कहा है कि my routine of talking with the pupil was interrupted यानि उसका लोगों से बात चीट करने का सिलसला बादेत हो गया तो आप लेख सकते हैं कि हेज हेज अब यहां routine दिया है इसके लिए आप continuity word का यूज कर सकते हैं निरंतरता continuity यानि कि निरंतरता अब यहीं लिख दें of talking with the pupil of talking with the pupil talking with the pupil और बॉज का बॉज ही रहने दें बॉज अब दिया गया है interrupted यानि बादेत हो गया इसके लिए आप disturbed लिख दें disturbed माने होता है बादेत होना तो हमने आपको यहां तक इसका हिंदी अर्थ बता दिया यानि explanation यहां से यहां तक हो गया यानि कि at one station my routine of talking with the pupil was interrupted as soon as I alighted यानि जैसे ही मैं एक station पर नीचे उतरता हूँ तो मेरा लोगों से बात चीत करने का सिलसला बादेत हो गया तो इसका हमने explanation इस प्रकास से किया कि in these lines the writer says यानि इन पंक्तियों में लेका कहता है that as soon as he gets down at station from the train वह कहता है कि जैसे ही वह train से एक station पर नीचे उतरता है तो his continuity of talking with the pupil was interrupted उसका लोगों से बात चीत करने का सिलसला बादेत हो जाता है कब बादेत हो जाता है तो आगे बताया है a group of young children gathered around him जब उसके चारों तरफ एक बच्चों का समू चारों तरफ हो इखटा हो जाता है तो आप आगे लिख सकते हैं वहन यानिकि जव he उसे he was he was उसे surrounded he was surrounded उसे घिर लिया जाता है तो आगे लिख सकते हैं why a group of refugee children जब उसे एक सरड़ार्ती बच्चों के समू के द्वारा घिर लिया जाता है are you friends इतना clear हुआ होगा आप चाहे तो एक इसका screenshot ले सकते हैं आगे मैं इसका और आपको explanation करके बताता हूँ तो friends आगे है they were selling baskets यानि भी टोकरिया बेच रहे थे hand boomer read baskets with simple designs and patterns यानि कि जो टोकरिया थी वह साधार नमूने आकार की नरकाट और सरकंडे यानि उन लड़कों के लिए relative pronoun who were shelling selling the baskets यानि जो टोकरिया बेच रहे थे यहाँ आगे अभी अर्थ बताऊंगो आपको friends द्वारा से तो जो टोकरिया बेच रहे थे आगे करशा गया है कि जो टोकरिया बनी हुई थी वह साधार नमूने आकार की हास से बनी ही थी तो आप लेख सकते है that जो were made of that were made of hand-woven hand-woven read baskets read baskets with with simple with simple designs with simple designs यानि friends आपका यहां तक हिंदी आर्थ हो गया तो who were selling the baskets that were made of hand-woven read baskets with simple designs यानि कि जो लड़के थे वह टोकरिया बेच रहे थे जो टोकरिया थी वह है सादर नमूने की और हास से बनी हुई टोकरिया थे आगे है they held the baskets high यानि वे उन टोकरियों को उंचा पकड़े हुए थे तो आप लेख सकते हैं दोज दोज चिल्डरन यानि वे बच्चे held पकड़े हुए थे held पकले हुए थे their baskets their baskets high in the air यानि इस क्लाइन को आप इस प्रकास से लेख सकते हैं कि those children held their baskets high in the air यानि वे लड़के अपने टोकरियों को हवा में उंचा पकड़े हुए थे या हुठाए हुए थे आग एक आगया है shouting verse सब्दों को चिल्ला रहे थे अथात अपनी वस्तों के नामों को चिल्ला रहे थे तो आप लेख सकते हैं end और calling out calling out पकार रहे थे calling out पकार रहे थे their articles name their articles name और अपने बस्तों के नामों को पकार रहे थे, क्यों पकार रहे थे, तो फ्रेंड्स यहां बाई लेख सकते हैं, बाई यानि खरी सके, तो जिस्ता कि लेखा उनके टोकरियों को खरेद सके, इसलिए भी चिला रहे थे अपने बस्तों को नामों को, आगे कहा गया है, I did not know, मैं समझ नहीं पाया, तो आप कह सकते हैं, लेकिन राइटर समझ नहीं पाया, तो आप रिख सकते हैं, but, he did not know, अब नो की जगए पर understand लेख देंगे, know Hindi, because he did not know Hindi, क्योंकि वह Hindi नहीं जानता था, वह Hindi नहीं जानता था, यह कहा गया है, क्योंकि वह Hindi नहीं जानता था, आप चाहें तो यहाँ पर भी सब्दों को बढ़ा सकते थी कि, calling out at the article's name, but the writer know, did not know, those words, या नहीं लेका को उनके सब्दों को समभई नहीं पाया, आगे कहा गया है, what conveying unmistakably their desire, लेकिन वे अपने इच्छा को इस पर्ष्ट रूप से बता रहे थे, तो आप लेख सकते हैं, the writer, the writer, तो friends, yet लिखने, फिर भी, ज्यादा बहतर रहेगा, फिर फिर वी, the writer, the writer, could, सका, the writer could understand, understand, their desire, their desire, yet the writer could understand their desire, clearly, clearly, ले, यानि इस पर्ष्ट रूप से, यानि फिर भी लेखा को इस पर्ष्ट रूप से उनकी इच्छा को समझ सका, that, k, क्या चाता था कि he should have, उसे अवस्त ही, या should have, चाहिए थी, by, तो नहां third form हो जाएगा, friends, what, क्योंकि should have के साथ third form का क्यों किया आता है, what, they are baskets, they are baskets, यानि कि, कि उसे उनकी टोकरियों को अबस से खरीद लेना चाहिए था, तो, friends, मैं इसका एक वार आपको हिंदी आर्थ बता देता हूं, तो, in these lines, the writer says that as soon as he gets down at a railway station from the train, यानि इन पंक्तियों में लेखा कहता है कि जैसे ही वह है train से, यानि विन से एक station पर नीच उतरता है, तो his continuity of talking with the pupil was disturbed, तो उसका लोगों से बात करने का सिल्सला बादित हो गया, when he was surrounded by a group of refugee children, जब उसे एक सरडार्ती बच्चों का गुरूप घेर लेता है, यानि शमों घेर लेता है, तो who were selling the baskets, वे बच्चे टोकरियां बेच रहे थे, that were made of hand woven and baskets with simple designs, यानि वे टोकरियां साधार नमूने या आकार की हास से बन्यों हैं थें, those children held their baskets high in the air, यानि कि वे बच्चे अपनी टोकरियों को हवा में उच्चा पकड़े हुए थे या उठाई हुए थे, and calling out their articles name, और अपनी बच्चों के नामों को चिल्ला रहे थे, आप चाहे तो एक लाइन एड कर सकते हैं, क्योंकि he did not know Hindi, क्योंकि वे Hindi नहीं जानता था, yet फिर भी the writer couldn't understand their desire clearly, फिर भी लेखा को उनकी इच्चा को इस पश्च रूप से समझ सका, that kid he should have bought their baskets, कि उसे उनकी टोकरियों को खरीद लेना चाहिए था, फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हुए तो लाइक और कमेंट जरूर करें, थेंक्स फॉर बहुच चाहिए, प्रेंड्स फॉर भी जरूर देखा झाली मेंट्स पस्तूर को ऊच्छा करेंकि उसे हुच।